आज बनाएँगे साबूदाने के और मूंगफली के चीले, अप्पे और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। ना ही कोई सेकना है साबूदाने को और ना ही हमें भिगोना है। फटाफट से बनाएँगे। तो मूंगफली का छिलका उतारने की वजह से मैंने ये हल्के से सेक लिए और उनका छिलका निकाल दिया है। साबूदाना मैंने एक कप वैसे ही डाला है, एक कप इसमें मूंगफली डाली है और इनको पीस लेंगे। तो पीसते समय थोड़ा रोक रोक के पीसें जिससे कि वो मतलब मूंगफली का ऑयल जैसा नहीं निकल आए। फिर भी मूंगफली एकदम बारीक पीसी है और थोड़े से चंक्स रह जाते हैं साबूदाने के, वो हमें चाहिए। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे दोनों को, क्योंकि पीनट जो जैसे पीसती है तो वो थोड़ी चिपक जाती है। ऑयल होता है इसमें इसमें डालेंगे हम व्रत वाला नमक और जिंजर और हरी मिर्ची काट के डाली है मैंने। जिंजर ग्रेट करके डालेंगे और मैं डाल रही हूँ इसमें, अगर मीडियम साइज़ के तीन आलू डाल रही हूँ और डालेंगे इसमें काली मिर्च, व्रत वाला नमक डालेंगे। आपके पास कोई भी आटा है, कूटू का है या फिर ये राजगिरे का है या जो भी आप व्रत में खाने वाला कोई भी आटा है तो आप उसे डाल सकते हैं। तो एक एक दो चम्मच आप इसे डाल दें, मतलब तीन चम्मच मैंने इसमें डाला है तकरीबन। और अब इसमें हम डाल देंगे दही, तो दही भी दो से तीन चम्मच ऐड कर दें। बहुत अच्छे चीले और अप्पे बन के तैयार होते हैं और फटाफट, ना हमें भिगोना है और ना ही हमें इसे सेकना है। अब इसमें पानी डालते जाएँगे और एक इसका पहले थोड़ा सा गाढ़ा बैटर बनाएँगे जिससे कि हमें अप्पे बनाने हैं, और फिर थोड़ा सा पतला कर लेंगे जिससे कि फिर चीले बनाएँगे। अब इसमें हम डाल देंगे, मतलब थोड़ा थोड़ा पानी करते डालते जाएं और इसको मिक्स करते जाएं। मिक्स करने के बाद हम इसमें काट के हरा धनिया रख लें। आप ऊपर से हरा धनिया डालेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है और अभी थोड़ा सा और पतला करना है। अब इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे और फिर डालेंगे इसमें हरा धनिया। आप हरा धनिया बाद में ही ऐड करें जब बनाने हो। एकदम पहले है ना घी लगा लेंगे, तो देसी घी लगा रही हूँ, व्रत में देसी घी ही खाते हैं। अगर आप इसमें बटर या आग और कुछ लगाना चाहें तो ऑयल बटर आप अपनी पसंद से लगा लें और सब में अच्छे से लगा लेंगे, फिर हम डालेंगे। तो थोड़ा सा बस हरा धनिया डाल दिया है हमने इसमें और अब अब पे डाल देंगे। तो एक एक चम्मच से भरते जाएं और उसे डालते जाएं।
फटाफट से बनके तैयार होती है ये रेसिपी, एकदम क्विक बना सकते हैं आप साबूदाना और मूंगफली को पीसें और बनाएँ। और सच में आप मानेंगे कि आप बहुत टेस्टी बनते हैं। आप इसे दही में डिप, दही में भिगो के मतलब थोड़ी देर पाँच मिनट मसाले मिला के, जैसे काली मिर्च और जीरा पाउडर, उसमें नमक, थोड़ा सा खीरा काट के डाल लें उसमें और फिर ये डाल के और दो मिनट के लिए छोड़ते हैं और फिर खाएं। अब थोड़ा सा हमने पलट दिया है इनको और अब इसमें घी लगा देंगे और फिर पलट लेंगे एकदम। और जो बीच में होते हैं ना ये तीन पीस, वो वहाँ पे हीट ज़्यादा आती है, इसलिए आप इनको है ना चेंज कर सकते हैं। साइड वाले जो हैं बीच में लिया है और इनको साइड में कर दें इस तरह से, क्योंकि वो ज़्यादा सिक जाते हैं तो आप उन्हें चेंज कर दें। और एकदम गोल्डन क्रिस्पी कर लें अच्छे से, तब इन्हें हम निकाल लेंगे और उसके बाद हम बनाएंगे इसी बैटर से चीले। तो इसी बैटर में थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, इसे दो मिनट हम कवर कर देंगे पहले और दो मिनट के बाद इन्हें निकाल लेंगे। थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाला है और दो तीन चम्मच इतना थोड़ा सा जैसे चीले का सा बैटर बन जाए। और इस पर तवे पर घी लगा लिया है, अब डाल देंगे इसमें और थोड़ा सा फैला देंगे इसे चम्मच से ही। बहुत ज़्यादा पतला ना फैलाएं आप, थोड़ा थिक रखें। और जब अच्छा सा कलर आ जाए, देखिए आप इसे ढकना चाहें तो ढक दें, नहीं तो मैंने ऐसे ही बनाया है, ज़रूरत नहीं है ढकने की। और आप दोनों तरफ से अच्छा क्रिस्पी करके इन्हें निकाल लीजिए, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। और दही के साथ या फिर चटनी के साथ, मैंने अमरूद की चटनी की रेसिपी व्रत में खाने वाली वो अभी मैंने डाली है, तो आप उसे भी देख सकते हैं। इसके साथ मैंने अमरूद की चटनी बनाई थी। ऊपर से इसमें घी लगाएंगे और फिर हम पलट देंगे, क्योंकि अगर ऐसे ही पलट दिया तो वो थोड़ा सा चिपकेगा, क्योंकि ऊपर उस पर घी ऑयल आप डाल दें, फिर इसे पलट दें और बस अच्छा दोनों तरफ से अच्छा कलर आने तक इसी तरह से सारे चीले आप बना लीजिए। और बस थाली तैयार है। आप अगर कुछ इसमें और वेजिटेबल अपने हिसाब से डालना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं। आलू ना डालकर कुछ और वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं। तो आप इन्हें बनाइए, कवर करके भी आप इसे थोड़ी सी देर ढककर भी बना सकते हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं। रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं ऐसी ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ। Thank you.